पंपोर हमले की तस्वीरों ने पूरे देश को दहला दिया था ताबर तोड एके 47 से बरस्ती गोलियों ने CRPF के आठ जवानों को मौत के घाड उतार दिया था इस आतंकी घटना के पीछे भी पाकिस्तान की सरपरस्ती में पल रहे आतंकी हाफिस सईद का हाथ है जी हाँ दक्षिन कश्मीर के पंपोर में CRPF के काफिले पर हमले के पीछे हाफिस सईद के दामाद खालिद वलीद का हाथ था सूतर बताते हैं कि खालिद पाकिस्तान में अपने हैंडलर सैफुला साजित जट उर्फ नोमी के संपर्क में था इस हमले में शनिवार को आठ जवान शहीद हो गए जबकि जवाबी कारवाई में सुरक्षा बलों ने दो आतंकियों को मार गिराया खुफे अजेंसियों को शक है कि पंपोर में आतंकी घटना का मास्टर माइंड हाफिस सईद का दामाद खालिद ही है वो लगातार अपने हैंडर और लशकर कमांडर सैफुला के संपर्क में था सोमवार को पंपोर शहर में श्रीनगर जम्मू हाइवे पर आतंकवादियों ने सीरपीफ के काफिले पर हमला किया इस हमले की जिम्मेदारी लेते हुए लशकर प्रमुख ने बयान दिया है कि भारतिय सुरक्षा बलो पर कश्मीर की आजादी तक हमले होते रहेंगे एक जाज टीम भी पंपोर के दोरे पर है कि लोस्वेर बया की टुझ टीम एक बडनी आटलांवादियों नेस एक वरहें बग्टारी प्रमूण वारादिते हैं बड़ प्रमूद बान्यों से लुज चूरे लेक प्रिया हैं तो इस बुकर, फूद भीके भी बूती बूती देरी रूपी की अवींद थाफी कि रूस, श्चाहिप बूपर पुजुटीर पॉछ दीरिप्टिज़ एंपने पूस्यू. और भीजू कैना बूल्स एंपर वेजू था पूस्टिज़ुज़ू भीजुटरीट्पिज़ू उब वस खोलओन कोई फसकогल कोई साथ थाव टो यू लट 세ग इसोन Jian वे港 पूलओने सम प्रो फसके विन वोल इसक प्राश ए टो फोर एंटिएड़स तो यविझा जाटन झालओन्ट लट ओट एन the under the operation one appears to be in very serious condition critical condition I think we need another twenty-four hours to know whether he will make it or not as far as the deceased are concerned all the martyr's bodies have been sent to their respective places in the case of six the final rights have been completed in the case of two they are in progress now right now and should be over any time now कर्सा 오र्ने भे नहीन नहीनिस प्जानी रॉकर विजरी प्हले लीचिश में dov प्रिस्क रेपलेस्ट रेजसे रिलीच पंवे Chi दे 27 लाको कि अएगा से supplementर निसे इशेें इवका नेश्योjust को नेडिता सैंवकरा पंपोर शहर से गुजर रहा, CRPF का काफिला जैसे ही नंब लाबल के पास पहुंचा, घात लगाए बैठे आतंक वादियों ने फाइरिंग शुरू कर दी थी. इस पूरी आतंक की घटना से एक बार फिर भारत में आतंक की हाफिज का कनेक्शन सामने आ रहा है. झाल